बिर्मा करियर केट में आज मैं आपके साथ डिसकुस करूँगा चैप्टर 7 के बारे में। The name of chapter is print technology and its culture यानि print technology और culture का किस परकार से development वाग जब हम chapter open करते हैं तो सबसे पहले मेरे साल ने जो लाइन आती है उसे बहुत अच्छा question generate होता है What is the name of question? You are looking name the countries of where most of us develop print technology लेकि when we read the first line of chapter 7 उस chapter 7 में क्या लिखा गया है कि जो print technology है most of us उसका development three countries में वाथा China, Japan and Korea So we can generate a good question from this line Which are these three countries where most of us print technology develop उसके बाद में देर देरे आगे जैसे हम बढ़ते हैं तो अगला question हाता है What is accordion book? Accordion book क्या होती है लेकि उससे पहले थोड़ा हम और पर लेते हैं कि print technology का बर्त हुआ इन तीन कंट्राइन प्रिंट टेक्नलोजी का सबसे पहले बर्त चाहिन हम हुआ लेकिन development जो हुआ था वो three countries में हुआ था सबसे पहले हम देखते हैं कि उस time में print किस प्रकार सिख्या जाता था wooden block हुआ करता था यानि एक wood जो वाकाती थी उसका structure बना होता था वो structure के अंदर alphabet को indicate करते हुए कुछ hole होते थे उस hole में ink डाली जाती थी फिर जो paper जिस paper पे हमें print करना होता था उस paper पे उस wood block को रगड़ा जाता था its mean that was rubbed on the paper उस paper पे रब करने की बाद में वो जो alphabet थे उस पे print हो जाते थे लिकिन यहां पे अगर paper जिसे हम उस पे print करते थे तो कई बार क्या है जो ink थी वो opposite यानि दूसी चाइड में इस प्रेड हो जाती थी जिसके वज़ेशी पूरा पेपर वेस्ट हो जाता था ऐसी कंडिशन में यह जो मैंने लिखा है what is accordion book यह accordion book क्या है इस system को यूज में लिया जाता था अब accordion book में क्या होता है कि जैसे यह paper है जिस इस paper को हम fold करते हैं fold करने के बाद में इस परकार से इनकी दोनों side हैं उसको stitch कर दिया जाता था stitch करने के बाद में जैसे एक side में आप rub करोगे तो rub करने के बाद में वो दूसी side में ink spread नहीं होती थे so ink spread नहीं होनी से बचाने के लिए the system was developed the accordion system Now we talk which country is which country is the birthplace of civil service exam घितके चाहइना में रोइल यकी अदेर थे हैं इने हैं अदर उनका सिश्टम था वह सिविल सर्विस के दोबरा रिकूर्ट किया जाते थे so you are to remember that most of us civil service exam was developed in China civil service के द्वारा employees को कहें recruit किया जाता और textbook की demand होती थी और क्योंकि बहुत सारे उसमें recruitment में लोग क्या participant करते थे उतनी ही ज्यादा textbook की requirement होते थे इस वज़े से maximum books को print किया जाता था और इस वज़े से यह print technology डेवलप होते गए नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख रहे हैं हाओ डिट प्रिंट कल्चर डेवलप इंचाइना चाइना में अर्बन एरियाज में अब जो मर्चेंट लोग थे वह भी अपने डेली लाफ की रूटीन की जो भी वर्क होते थे दें नोट डाउन दा ट्रेडिंग इन्फॉर्मेशन इन दा बॉक्स दस देश्ट मर्चेंट और्सो स्टाटे टू यूज दा प्रिंट टेक्नोलोजी उस अर्ष्ट ऑफ दा पेपल एंक्रेज अकोडिंगली दा बॉक्स वार स्टाटे टो बी डिमांडेड एंड प्रेंट स्टाटे टू प्रोडिश सो मैंने बुक्स और इस प्रकासी बुक्स की डिमांड बढ़ती गई और बॉक्स पब्लिश होते गें फिर आगी चलकी जो रो प्रोड आफ रोएल फेमिली यानि रूलर के जो दरबार में होते थे उनको कर्टिजन बोलते हैं उनकी लाइफ के बारे में इन रोएल फेमिली के लेडिज ने लिखना स्टाट कर दे आप तो यह पूरी स्टोरी है यानि स्टाट में शिर्फ स्कॉलर यूज लेते थे बा इन इंट्वर पूर्ट सिति हए इस प्रकार के बुकस पूब्लिक की जाते हैं जो वेस्टन स्टाइल की स्कॉल थे वह हम पे जो बॉकस की डेमांड होते थी और इस परकार, I can say that the wood block printing shifted into the mechanical press, this was the starting point of this chapter, I think you have got it and I will tell you in details about the other topics in the next video, now I want that you permit me to depart, have a good day, have a nice day.